बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपको बेसिकली एक ईथर दिया हो उसको क्लीव करना है, तो ध्यान ना, ईथर के इस साइड में आपके पास प्राइमरी पोजीशन है और यहाँ पे थ्री डी पोजीशन है। तो यहाँ पे चूंकि आपका स्टेबल कटायन बनने का चांसेस है, तो यहाँ पे जो मैकेनिज्म फॉलो करता है फॉलो करेगा एस एन वन, और यहाँ पे आपके पास एच आई एक्सेस में दिया हुआ है, एच आई दिया हुआ है एक्सेस में, तो पहले तो बॉन्ड यहाँ से ब्रेक करेगा, यहाँ से ब्रेक करेगा, तो यहाँ से ब्रेक करने के बाद आप ये बॉन्ड हटाओ और पॉजिटिव बनेगा राइट थ्री डी कार्बन पे, तो वहाँ पे आप आई को जोड़ दोगे, यानी यहाँ पे आप आई जोड़ोगे और यहाँ पे एच को जोड़ दोगे। अब यहाँ जो यानी आपका एक बन गया, इस तरह का कंपाउंड बन चुका है। सेकेंड जो होगा आपका, चूंकि एच आई एक्सेस में लिया हुआ है, तो जो अल्कोहल बना है यहाँ से फिर से इस यहाँ से वाटर एलिमेंट होगा और वहाँ पे फिर से आपका दोबारा आई लग जाएगा, यानी यहाँ पे दोनों जगह आई लगने वाला है। क्यों? क्योंकि आपके पास, क्योंकि आपके पास एच आई दिया हुआ है एक्सेस में, तो यहाँ भी आप आई जोड़ोगे, यानी आपका जो आंसर होगा, आंसर हो जाएगा बी, बी करेक्ट होगा, इन दोनों जगह आपको आई लगा देना है। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन और उसका एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे।